चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे SSC JE Electrical 26 सितंबर 2019 को मॉर्निंग शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ था उसके क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है, an electric heater is connected across 230 volt and it draw a current of 2 ampere, then the resistance offered by a heater. ये सिंपल क्वेश्चन दोस्तों है, इसका हम लोग जानते हैं कि ये ओम्स लॉ क्या होता है, V equal to I R, V equal to I R. तो यहाँ से आपका आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, V by I, V by I. तो वी आपका दिया हुआ 230 और आपका आई दिया हुआ है 2 एम्पियर, तो आपका कितना हो जाएगा 115 ohm, option number D. Next question आपको है जो a meter constant constant of an energy meter will be, तो इसका क्या हो जाता है, तो एनर्जी मीटर में किस तरह, किस तरह से होता है, तो किस तरह का होता है, तो revolution K W A revolution K, option number C K W, K W revolution, kilowatt per revolution, kilowatt per revolution. याद रखिएगा, meter constant of an energy meter will be given in the kilowatt per revolution. Next question है, ए टू के वी ट्रांसफार्मर है, उसमें आयरन लॉस आपका दिया हुआ है 150 watt and full load copper loss दिया हुआ है 250 watt. The maximum efficiency of a transformer will occur when the total loss is, total loss कितना होगा तब ये हो जाएगा। टोटल लॉस आपका कितना होना चाहिए, हम लोग जानते हैं कि मैक्सिमम एफिशिएंसी, मैक्सिमम एफिशिएंसी कब होता है, जब, जब आपका आयरन लॉस, आयरन लॉस बराबर क्या हो जाता है, iron loss, iron loss equal to क्या हो जाएगा, कॉपर लॉस। तो आपका मैक्सिमम एफिशिएंसी होता है। टोटल लॉस यहाँ पर क्या कितना हो जाएगा, टोटल लॉस आपका हो जाएगा, टोटल लॉस इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका 150 प्लस 150 इक्वल टू कितना हो जाएगा 300, 300 वाट। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, option number C. Next question, identify the incorrect statement. Synchronous motor के बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको पता करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला ऑप्शन देखते हैं, it is a self starting motor. यहीं पर आपका गलत है, ये सेल्फ स्टार्टिंग मोटर नहीं होता है। चार का ऑप्शन नंबर ए। आगे और देख लेते हैं, field winding is placed on rotor. ठीक है, फील्ड वाइंडिंग आपका रोटर में रहता है, इसका कांस्टेंट स्पीड भी होता है। आर्मेचर वाइंडिंग जो है स्टेटर में आपका ए, लगा हुआ रहता है। तो ये तीनों आपका सही है, ये आपका सेल्फ स्टार्टिंग मशीन ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the function of condenser, condenser in a thermal power plant. तो इसमें क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा option number, option number C, condense used steam into water. Steam को क्या करता है, वाटर में बदलता है। कौन, तो कंडेंसर, जो थर्मल पावर प्लांट में रहता है, उस एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, स्टीम को, कंडेंसर का यूज करते हैं। ये क्या करता है, स्टीम, स्टीम को वाटर में कन्वर्ट करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका है find the mutual inductance between the identical coupled coil two henry and eight henry. तो इसका आपका क्या हो जाएगा, तो ये आपका देखिए, तो हम लोग जानते हैं इंडक्टेंस को क्या चीज़ में मापा जाता है, तो हेनरी में। ये भी आपका पूछा जाता है, याद रखिएगा कि इंडक्टेंस को किसमें मापा जाता है, तो हेनरी में। तो हम लोग जानते हैं एम, एम मतलब म्यूचुअल इंडक्टेंस बराबर होता है K root under L one L two, L one into L two. तो आपका यहाँ के हो गया, जो कि क्या हो गया, कोफिशिएंट, कोफिशिएंट हो गया, यानी ये कांस्टेंट होता है, ये, ये एल वन और एल टू। तो यहाँ पर आइडियली कपल्ड है, आइडियली कपल्ड है तो के का वैल्यू क्या हो जाएगा, आइडियली, आइडियल के केस में वन हो जाएगा। तो यहाँ डायरेक्ट एम इक्वल टू क्या हो जाएगा, root under L one L two. जब इसको करिएगा तो आपका जगह आठ दूनी सोलह, सोलह का रूट से बाहर निकलेगा तो क्या हो जाएगा, चार हेनरी, यानी फोर हेनरी इसका आंसर हो जाएगा। छः का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। सेवन which of the following has a least calorific value, सबसे कम कैलोरीफिक वैल्यू किसका होता है, तो इसका सबसे कम कैलोरीफिक वैल्यू क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वुड, यानी आपका वुड यानी लकड़ी का सबसे कम होगा, बाकी सबका ज़्यादा होता है, एलपीजी हाइड्रोजन केरोसिन ऑयल का ज़्यादा होता है। Next question, a magnetic circuit is applied with a current that change at a rate of पाँच ampere per second. The circuit has an inductance two henry, then the self induced EMF, self induced आपका पूछा जाता है, तो self induced EMF V L बराबर क्या जानते हैं, वी एल बराबर जानते हैं क्या, minus L D I by D T. ये माइनस आपका क्या बताता है, तो याद रखिए ये माइनस आपका बताता है लेंज लॉ, क्या बताता है, लेंज लॉ। तो आपका एल का वैल्यू कितना दिया हुआ है, एल दो हेनरी दिया हुआ, यहाँ minus two R rate of change of current कितना दिया हुआ, तो फाइव एम्पियर पर सेकेंड, यहाँ फाइव पुट करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, माइनस दस वोल्ट। ऑप्शन नंबर कौन मैच करा, तो ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक 200 वोल्ट डीसी मशीन है, हैज आर ए यानी आर्मेचर रेजिस्टेंस 0.5 दिया हुआ एंड इट्स फुल लोड यानी आई ए आर्मेचर करंट आपका दिया हुआ 20 ampere. Determine the induced EMF when the machine acts as motor. तो आपका हम लोग जानते हैं कि वी बराबर क्या हो जाता है, यहाँ पर मोटर के केस में क्या होता है, वी बराबर क्या होता है, तो हम लोग जाते हैं E B plus I A R A, हम लोग जानते हैं। तो यहाँ से आप लोग, आप लोग क्या करिएगा, वी का वैल्यू आपका दिया हुआ है कितना, 200 Equal to E B आपका पूछा जा रहा है, E B plus I A आपका दिया हुआ है बीस और आर ए आपको दिया हुआ कितना जीरो पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा दस, ये उधर जाएगा तो ई बी बराबर कितना हो जाएगा दो, ई बी बराबर हो जाएगा क्या चाहिए आपका एक सौ नब्बे वोल्ट, ऑप्शन नंबर बी। ये सिंगल लाइन ये डायग्राम दिया गया है, ये डायग्राम किसका है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका पूछा गया ये डायग्राम ये सिंबल किसका है, तो याद रखिएगा दस नंबर का आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का ये सिंबल है। The average value of sinusoidal wave, average value of sinusoidal wave कितना होता है, तो ये, ये मान लीजिए एक तरह का साइनोसॉइडल वेव है, ये साइनोसॉइडल वेव है, तो ये आपका पीक वैल्यू होता है, ये आपका कितना होता है पीक वैल्यू। उसके बाद यहाँ पर आपका क्या होता है, ये तिरसठ पॉइंट सात पर क्या होता है आपका, आपका होता है यहाँ पर आपका जी हो जाएगा आपका तिरसठ पॉइंट सात परसेंट पर क्या होगा आपका, आपका एवरेज वैल्यू होगा, आर एम एस वैल्यू कितना होगा तो zero point seven zero seven पर होगा। तो इसका देख लीजिए ऑप्शन नंबर कौन मैच कर रहा है, तो option number B, option number B, option number B zero point six three seven into maximum value. और मैक्सिमम वैल्यू में zero point six three seven से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो क्या निकल जाएगा, साइनोसॉइडल वेव का एवरेज वैल्यू निकल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ, find the frequency of rotor induced EMF of a three phase चार सौ चालीस वोल्ट पचास hertz induction motor having slip दस परसेंट दिया हुआ है। तो आपका पूछ रहा है अथी, आपका पूछ रहा है क्या, फ्रीक्वेंसी ऑफ रोटर यानी एफ आर पूछ रहा है। एफ आर बराबर क्या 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 जानते हैं, S F, S F, S आपका दिया हुआ है कितना दस परसेंट, दस परसेंट को अगर अथी में चेंज करेंगे पॉइंट में तो हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, यानी जीरो पॉइंट वन इंटू आपका फ्रीक्वेंसी कितना दिया हुआ है पचास, तो आपका कितना आंसर इसका हो जाएगा, आपका इसका आंसर हो जाएगा पाँच हर्ट्ज, ऑप्शन नंबर सी, बारह का सी।